आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ये वर्ड और ये वर्ड दोनों की स्पेलिंग तो सेम हैं लेकिन प्रिनांसियेशन और मीनिंग दोनों के अलग हैं तो पहला वर्ड है टियर जो की एक नाउन है और इसका हिंदिय मतलब है आसू इसकी singular form है टियर और plural form है टियर इसके कुछ example sentences अगर मुझे बोलना है कि वो फूट फूट कर रोने लगी तो उसको में इंग्लिश में बोलूगी शी बर्स इंटू टियर अगर मुझे बोलना है क कि उसने अपने आसू पोचे तो इसको में इंग्लिश में बोलूँगी शी वाइब अवे हर टियर एक और चीज होती है खुशी के आसू जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं टियर ऑफ है या फिर टियर ऑफ जॉए यह जो second word है इसे हम कहते हैं टेयर टेयर का मतलब होता है फ मैंने बोलना हूँ कि मैंने पेपर फार दिया तो मैंसे बोलूंगा I tore this paper I'm sure आपको tear और tear के बीच में different समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो को like जरूर करना और अगर चानल पे नए है तो चानल को subscribe करना मत भूलना